रक्षा बंधन जैसे पावन त्योहार के दिन सागर और मीनू ने ये क्या किया हाई अब्रिवन मैं हूँ अभिलाशा दोस्तों अनूपमा सिर्यल के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि अनूपमा उदैपूर से वापस आ चुकी है और फिर वो आशा भवन में राखी सेलिबरेट करने की तयारियां कर रही होती है दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि शाप परिवार के लोग वापस से अनूपमा की बुराई कर रहे होते हैं वनूपमा को वहा पर खाना बनाने के लिए बुलाई गया था लेकिन ये ऑरत वह पर जाकर भी हंगामा करदी है इस पर तोशु कहता है कि उनका काम ही क्या है जहां विजात ये सिर्फ तमाशा ही करती है पाखी और डिम पी इस बात पर हामी भरते हैं लेकिन किंजल को ये चीज बिलकुल भी अच्छी नहीं लगती है फिर किंजल माइंड डाइवर्ट करने के लिए कहते हैं कि चलो चलो टाइम हो गया अब राखी बांध लेते हैं तवी सब का ध्यान आता है कि मीनू यहां पर नहीं है पूछने पर पता चलता है कि मीनू तो बाहर गई हुई है इस पर वनराजशा को शक हो जाता है कि हो नहों ये जरूर सागर से ही मिलने के लिए गई होगी वनराज शाह मीनू को phone लगाता रहता है लेकिन मीनू phone नहीं उठाती है और तरवे वनराज शाह के phone पर एक message आता है जिस पर ये पता चलता है कि मीनू किसी coffee shop में है उसके वादवन राजशा बहुत ज़्यादा आग बबूला हो जाता है और वो तोशु से कहता है कि चल तोशु मीनू को लेकर आते हैं दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि मीनू सागर से मिलने के लिए कॉफी शॉप में गई हुई है जहां पर वो सागर से बार बार एक ही सवाल कर रहे है कि आखिरकार तुम मेरे साथ में इस तरीके का बिभार क्यों कर रहे हो तुम पहले तो मेरे साथ में अच्छे थे, अच्छा बाते करते थे, एक फ्रेंड की तरह थे, लेकिन सड़ली तुमने अपने हाओ भाओ मेरे लिए क्यों चेंज कर लिया, मीनू बार बार सागर से एक ही सवाल करती है, लेकिन सागर यही कहता है, कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, बहुत रिक्वेस्ट करने पर फाइनली सागर मीनू से बात करने के लिए रेडी हो जाता है, उसके बाद मीनू पूछते कि बताओ सागर क्या बात है, सागर नहीं बोलता है, तो मीनू बार बार एक ही सवाल पूछती है, इस पर सागर कहता है, कि हम दोनों के औकात का फर्क है तुम एक बहुत अमीर खांदान की डॉक्टर लड़की हो और मैं एक आटो ड्राइबर हूँ और मेरा अपना घर भी नहीं है मैं एक आश्रम में रहता हूँ उसके वादमीनु सागर से कहती है कि तुम नहीं जानते कि जब से मैं आई हूँ यहाँ पर तब स मुझे तुम्हारे साथ रहना बाते करना तुम्हारे आटो में बैठना और जब तुम मेरे लिए किसी से जगरा करते हो तो यह सारी चीजे मुझे अच्छी लगने लगी है मैं तुम्हें पसंद करने लगी हूँ सागर जब सागर मीनु के मूँ से इस तरह की बाते सुनता था दूसरी तरफ आशा वबन में दिखाया जाता है कि सभी लोग राखी का तेवहार बनाते हैं इंदिरा जी बापु जी को राखी बांधती है और नंदिता अनुज को राखी बांधती है उसके बाद इंदिरा जी अनूपमा को भी राखी बांधती है और कहती है कि जैसे भ पढ़ रही होते तभी सामने से बनराज आ जाता है जिसे देखकर मीनु बहुत जाता घबरा जाती है बनराज पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे है तुम्हारे हाथ में दो कप कॉफी कैसे है इस पर मीनु बताती कि मेरी फ्रेंट ने मुझे यहाँ पर मिलने के लिया था और अब जब मैं यहाँ पर आ गई हूं कॉफी ओर्डर कर लिया तो वो आई ही नहीं इसलिए में दोनों कप कॉफी लेकर घर ही आ रही थे फिर बंडाज शाह इधर उधर देखता है लेकिन उसे सागर नहीं मिलता है क्योंकि सागर ने मेनू को उठाकर अपने करते हैं लेकिन मीनू कहीं न कहीं घबराई हुई है और वनराज शाह एक टक मीनू के चहरे पर ही देखे जा रहा है सबकी राखी होने के बाद मीनू उसकी मम्मी यानि की डॉली का भेजा हुआ राखी वनराज को बांध देती है वनराज पूछता है कि बोलो तुम्हें क् गिफ्ट मांग लोंगे तो दोस्तों अपकमिंग एपिसोड काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है अगर आपको यह अपडेट पसंद आया है वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और ऐसे ही अच्छे अपडेट जानने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्रा कीजिए थक्यों भाइब जाइ